जय श्री राम प्रिय भक्तों प्रिय भक्तों, आज का टॉपिक है सभी परेशानी और संकटों का अंत है यह चमत्कारी मंत्र। और बोलते ही असर दिखाता है ये, देरी का भी काम नहीं है, क्योंकि लोगों को जल्दी बहुत रहती है, कलयुग में समय नहीं है। सब सोचते हैं कि आज हम कोई कार्य करें और उसका फल आज ही मिल जाए। वैसे तो कोई भी कार्य हो, धैर्य से अगर किया जाए, संयम से किया जाए तो उसका फल मिलता है, क्योंकि ज़मीन में अगर बीज उगा दिए तो वो उगाते ही वृक्ष नहीं बनता और ना ही फल लगते हैं, उसमें समय लगता है। इसी तरह से फल तो आपको इस मंत्र के बोलने से पहले दिन से ही मिलने लगेगा, प्रभाव दिखाएगा ये। आपका मन बदलेगा, आपके विचार बदलेंगे, आपको शांति मिलने लगेगी, आपकी पॉजिटिविटी बढ़ जाएगी, नकारात्मकता दूर होगी। लेकिन पूर्ण फल चाहिए, पूर्ण फल उसके लिए निरंतरता से, संयम से उसको बोलना है। जिस मंत्र के लिए कहा गया है कि राम नाम की औषधि जो खरी नीयत से खाए और अंग रोग व्यापे नहीं, महारोग मिट जाए। यानी कि राम नाम का जो संयम धैर्य के साथ निरंतर जप करता है, उसके अंग में कोई भी रोग व्यापता नहीं है और रोग है तो वह कट जाता है, यहाँ तक कि महारोग भी कट जाते हैं। तो जो हम मंत्र आपको बता रहे हैं वो मंत्र भी राम नाम ही है। राम नाम से बढ़कर इस दुनिया में कोई भी मंत्र नहीं है प्रिय भक्तों। लेकिन कौन सा राम? वो राम नाम जो आपके श्वासों में समाया हुआ है, आपके अंदर ही है, कण कण में, रोम रोम में वो राम है। उस राम को जपें, उस राम को जानें। वो राम जिस दिन आप जपते जपते जान जाएंगे, उस दिन तो एक बार बोलते ही वह हर परेशानी और संकट को दूर कर देगा। ये हंड्रेड परसेंट अनुभव प्रमाणित है। उस नाम में इतनी शक्ति है, एक बार बोलने से गूंगा बोलने लग जाता है और लंगड़ा पहाड़ पर चढ़ जाता है। नाम की कृपा और दया से ही कली काल के सभी पापों का नाश हो जाता है। उस नाम को एक बार स्मरण करके गणेश जी सिद्धि को प्राप्त हुए और उसी नाम के जप की वजह से गणेश जी को सर्वप्रथम पूजित किया जाता है। उसी नाम को एक बार बोल करके शिव जी जहर पी गए। वही नाम है ये जो जिस नाम की चर्चा, जिस नाम की महिमा सभी वेदों में गाई गई है, सभी पुराणों में गाई गई है। क्योंकि वेदों से अगर उस नाम को निकाल दिया जाए तो वेद मुर्दे के समान है। वो नाम अपने आप में ही सबसे चमत्कारी मंत्र है। यह नाम ब्रह्मा, विष्णु और महेश स्वरूप और वेदों का भी प्राण है। तो वो राम नाम को आप बोलना शुरू कीजिए, जपना शुरू कीजिए, पहले दिन से ही यह असर दिखाएगा और जीवन के समस्त संकट मिट जाएंगे, समस्त पाप समाप्त हो जाएंगे। क्योंकि शास्त्रों में ये कहा गया है कि नाम जो रति एक है, पाप जो रति हजार, रंचक घट में संचरे, जार करे सब सार। यानी कि उस नाम को एक बार बोलते ही जितने भी पाप हैं वो सब भस्म हो जाते हैं। तो आप उस नाम को अवश्य अवश्य बोलें प्रिय भक्तों, कुछ भी नहीं जाता, क्योंकि आप कुछ भी कर लो, आपके पास कोई दूसरा उपाय है ही नहीं और ना ही होगा, क्योंकि कलयुग में केवल और केवल नाम का ही सहारा बताया है। कलयुग केवल नाम आधारा, स्मर स्मर नर उतर ही पारा। बड़ी ही आसानी से, बड़ी ही सरलता से आप नाम जप कर सकते हैं हर समय पर। राम रमेती रामेती रमे रामे मनोरमे, सहस्र नाम ततुल्यम राम नाम वरानने। तो वो राम नाम अकेला ही हजार नामों के बराबर है। वह नाम सब नामों से अधिक है और जो नाम सभी में रमाया हुआ है, समाया हुआ है, जो योगी लोग रमण करते हैं, वह नाम अकेला हजार नामों के बराबर एक ही नाम है। और उसी नाम को माँ पार्वती भगवान के संग जपती रहती हैं। संसार के प्रचलित हजारों नाम मिलकर भी उस राम नाम की बराबरी नहीं कर सकते। तो आप उस राम नाम को जप कर अपने सभी संकटों से छुटकारा पा सकते हैं। कोई आपका प्रश्न हो तो कमेंट कीजिएगा। अब हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय श्री राम प्रिय भक्त।